हेलो दोस्तों, Gaytri ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बनाएँगे सांभर। तो उसके लिए मैंने ये अरहर की दाल ले ली है, सौ ग्राम से थोड़ी सी ज़्यादा होगी ये। तो इसमें दोस्तों अब हम पानी डाल के इसको तीस मिनट के लिए भिगोने के लिए रख देंगे। तो इसको दो जो है दोस्तों, अब हम इसको साइड में करते हैं और हम सब्जियाँ ले लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, ये मैंने सब्जियाँ ले ली हैं। ये मैंने आलू ले लिया, ड्रमस्टिक ले लिया और ये मैंने एक प्याज ले लिया, ये मैंने बैंगन ले लिया, ये मैंने दो टमाटर ले लिए, सीताफल ले लिया और ये मैंने बीन्स ले लिया। ये मैंने सारी सब्जियाँ ले ली, अब इन्हें हम कट कर लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, अब इन सब्जियों को जब तक हम कट कर लेते हैं तो ये देखिए दोस्तों, ये सहजन की फली को काट रही थी तो इसमें हमें कीड़ा मिला है। तो ये दोस्तों, में पहली बार ये कीड़ा मिला है और आप लोग भी ध्यान से काटना। ये देखिए दोस्तों, दिख नहीं रहा है, ये बहुत ध्यान से देखने पर दिखेगा। तो ये देखिए दोस्तों, ये देखिए, अभी मैं थोड़ा सा इसको, ये देखिए दोस्तों, अब तो दिख रहा है ना, देखिए कितना बड़ा कीड़ा है। तो इसको जो है जब भी काटे तो एक बार सहजन की फली को एक बार ज़रूर चेक कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, हम सारी सब्जियों को कट कर लेते हैं।
दो बचे।
तो ये देखिए दोस्तों, मैं सहजन को काट के मतलब इसको एक बार बीच से फाड़ के चेक करके ज़रूर देखूँगी, क्योंकि अब तो मन में बहम बैठ गया है, तो इसलिए हम काट के एक बार चेक ज़रूर करेंगे।
वो सारे गाड़ी वो वो दिखे।
तो ये मैंने कुकर में पानी रख दिया है और ये मैं दाल ले लूँगी। दाल मेरी फूल गई है और दाल में दोस्तों एक चम्मच तेल डालेंगे।
इसमें करेक्टर अलग अलग रख रखे हैं।
इससे क्या होगा, हमारी दाल से झाग नहीं निकलेगा।
करेक्टर का नाम भी रख रखा है। मैंने हाँ मैंने पता क्या रखा है?
मतलब दाल में जब कुकर में सीटी आएगी ना तो इससे झाग नहीं बनता है।
रॉय गेमर।
तो हम दाल को जो है इसमें डाल देंगे दोस्तों।
ये देखो ये रहा मेरा नाम रॉय गेमर।
तो ये दाल को मैंने डाल दिया। अब दाल में नमक डाल देंगे इसी के साथ।
रॉय गेमर।
तो ये दोस्तों हमने नमक भी डाल दिया।
देखिए
तो नमक दोस्तों हमें थोड़ा अभी कम ही डालना है, क्योंकि जब हम सांभर का मसाला बनाएँगे तो हमें नमक उसमें भी डालना। तो दोस्तों इसी के साथ जो है हम दाल के साथ सब्जियाँ भी उबाल लेंगे। तो मैंने एक छोटा सा भगोना ले लिया, मतलब पतीला, इसमें मैं सारे आलू डाल लिया, बैंगन डाल लिया, सीताफल को भी डाल लिया, अब ड्रमस्टिक डाल लिया और ये बीन्स को भी डाल लेंगे। और ये मैंने सारी सब्जियों को काट के अच्छे से धो लिया है। अब मैं क्या करूँगी, इसमें एक सरसों का मतलब एक चम्मच सरसों का तेल डाल दूँगी। तो अब इन्हें तो देखिए दोस्तों हमारे कुकर में मतलब पानी में उबाल आ गया। अब इसमें हम थोड़ा सा गरम मसाला और आधी चम्मच से कम हल्दी पाउडर डालेंगे।
इसमें ना आपका
तो ये देखिए मैंने हल्दी पाउडर और गरम मसाला डाल दिया दोस्तों। अब हम इसी के अंदर ये पतीले रख, पतीला रख देंगे दोस्तों।
हम बिल्कुल मतलब आसान तरीके और फटाफट सांभर बनाएँगे, इससे हमें टाइम नहीं लगेगा। वैसे हमें सब्ज़ी भून के बना मतलब बनाते हैं, लेकिन अब हम मतलब आज हम इस तरह से ट्राई कर रहे हैं तो आप लोग भी देख लीजिए। और हम सीटी लगा लेंगे कुकर में। सीटी हमें दोस्तों जो है सांभर में थोड़ी ज़्यादा लगानी पड़ती हैं, पाँच से छः सीटी लगानी पड़ती हैं। हमें पतला ही सांभर बनाना होता है। तो दोस्तों मैंने कढ़ाई चढ़ा दी, मैंने मैंने ये खड़े मसाले ले लिए, ये मैंने लहसुन ले लिया, मिर्ची ले लिया, करी पत्ता ले लिया, सूखी लाल मिर्च ले लिया, ये उड़द की दाल, धुली उड़द की दाल ले ली और ये मेथी ले लिया, मैंने ये सरसों के दाने ले लिए, मतलब सरसों ले लिया। ये मैं मस्टर्ड सीड डाल दूँगी, अब ये मेथी डाल दूँगी। मतलब मेरा तेल गर्म हो गया तो मैं सारे खड़े मसाले डाल दूँगी। ये मैंने दो मिर्च डाल दी लाल साबुत मिर्च। अभी उड़द की दाल भी डाल देंगे, लहसुन भी डाल देंगे दोस्तों, और इसे मतलब लहसुन और करी पत्ता दोनों साथ में डाल दिए हैं। तब इन सारे मसालों को हम भून लेंगे, हल्का ब्राउन कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें प्याज डालेंगे। तो थोड़ा सा इन मसालों को हल्का हल्का हम भून लेते हैं। तो दोस्तों अब हमारे मसाले हो गए हैं, तो इसमें थोड़ा सा हम दोस्तों हींग भी डाल देंगे। हींग में भूल गई थी तो कोई बात नहीं, अब भी डाल सकते हैं। और इसी के साथ हींग के साथ हम प्याज भी डाल देंगे। तो इन सारे मसालों को हम भून लेते हैं। प्याज को हम हल्का मतलब सुनहरा पकाएँगे, मतलब सुनहरा होने तक इसको फ्राई करेंगे। उसके बाद हम इसमें जब हमारा प्याज भुन जाएगा तो दोस्तों हम इसमें टमाटर भी डाल देंगे। तो दोस्तों हम इसमें टमाटर भी डाल देंगे। टमाटर डाल के दोस्तों अब हम सारे मसालों को भून लेंगे। तो दोस्तों टमाटर को थोड़ा सा भूनेंगे, उसके बाद हम इसमें ये लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, कलर वाला, तीखा नहीं है दोस्तों, ये कश्मीरी लाल मिर्च है। और ये थोड़ी सी हल्दी पाउडर डालेंगे दोस्तों, क्योंकि हल्दी पाउडर जो है सांभर मसाले में भी होता है और आ, मैंने दाल में भी डाल रखा है, तो हम कम ही हल्दी पाउडर डाल डालेंगे। तब इन सारे मसालों को हम भून लेते हैं और इसी के साथ दोस्तों हम नमक भी थोड़ा ही डालेंगे, क्योंकि नमक मैंने दाल में भी डाल रखा है। और इसी के साथ दोस्तों ये इमली का पानी, इमली को भिगो दिया था आधे घंटे के लिए और उसको मतलब पानी उसका छान लिए हैं, तब इसमें डाल देंगे। इससे जो है सांभर का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो आपको अगर इमली का मतलब ज़्यादा ज़्यादा खट्टा पसंद है तो ज़्यादा डाल सकते हैं और कम भी डाल सकते, मतलब तो मुझे ज़्यादा नहीं पसंद है तो मैं मीडियम मतलब थोड़ा ही डालूँगी। तो दोस्तों अब हमारे सारे मसाले पक गए, मैं दाल को चेक कर लेती हूँ और सब्जियों को भी इसी टाइम मतलब चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों हमारी दाल और सब्जी दोनों उबल गई हैं। तो देखिए दोस्तों है ना बिल्कुल आसान सा ट्रिक, दोनों एक ही साथ मैंने मतलब एक ही साथ बना लिया बिल्कुल बिना झंझट के। और दाल को दोस्तों एकदम बिल्कुल पतला बनाना है, दाल को हमें गलाना है। और हम मसाले में सब्जियां डाल देंगे दोस्तों और इन्हें अच्छे से चला लेंगे, मतलब भून लेंगे थोड़ा सा।
तो ये थोड़ी थोड़ी देर पे हम चला चला के इन सब्जियों को भून लेंगे दोस्तों। एक बार हम और चला देते हैं थोड़ा सा और फिर हम इन्हें थोड़ा सा चलाएँगे दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों तो इसी तरह दो तीन बार मतलब थोड़ा थोड़ा हमें तेज़ आंच पे इनको चलाना है सब्जियों को। तो ये देखिए दोस्तों, हमारी सब्जियों का कलर कितना बढ़िया हो गया। तब हम इसमें जो है दोस्तों ये सांभर मसाला डाल देंगे। तो ये मैंने करीब दो चम्मच सांभर मसाला ले लिया है। तब मसाले डाल के भी हम ये सारी सब्ज़ियाँ भून लेंगे। साथ में हमारा मसाला भी पक जाएगा। देखिए दोस्तों, अब हमारा मसाला पक चुका है। थोड़ा सा और इसको हम पकाएँगे। तो दोस्तों, अब हम इसी के साथ जो है ये दाल इसी में डाल देंगे। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने दाल को डाल दिया है। तो ये दोस्तों, मैंने साइड में जो है पानी भी गर्म कर लिया कि हमें अगर सांभर में ज़रूरत पड़ेगी तो डाल देंगे और नहीं ज़रूरत पड़ेगी तो कोई बात नहीं नहीं डालेंगे। लेकिन मुझे थोड़ा सा पानी डालना है क्योंकि अभी सांभर हमारा पकेगा। तो दोस्तों, सांभर जो है पतला ही अच्छा लगता है क्योंकि सांभर रख सांभर रखने से जो है गाढ़ा हो जाता है। तो इसलिए जो है जब भी बनाएँ तो सांभर को बिल्कुल पतला बनाएँ। तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे दोस्तों। तो करीब आधे गिलास के करीब पानी मैंने डाल दिया। अब पानी डाल के इनको उबाला मतलब इसमें उबाल आने देते हैं। तो उबाल आ गया दोस्तों, इसको एक बार हम चला देते हैं, चेक कर लेते हैं। अब दोस्तों इसको हम ढक के मीडियम आंच पे तीन से चार मिनट तक पका लेते हैं। तो तीन से चार मिनट हो गए हमारे, इसको एक बार देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमारा सांभर कितना बढ़िया पक गया है और इसमें कलर भी बहुत अच्छा आ गया है। तब हम जो है इसमें धनिया डाल देंगे। अब हम गैस बंद कर दिए हैं। तब इसी के साथ हम इसमें धनिया डाल देंगे दोस्तों। दोस्तों, अगर मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद आया है तो मेरे वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएँ दोस्तों कि मेरा सांभर कैसा बना है। और प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों आज मैंने सांभर के साथ मेंदू बड़ा बनाया है। तो मेंदू बड़ा की रेसिपी मैंने इसी चैनल पे डाल रखी है दोस्तों, आप ज़रूर देखें और आप भी ट्राई करें। तो मैं जो है उसी मेंदू बड़ा के साथ जो है सांभर को सर्व करूँगी और साथ में ग्रीन चटनी भी। तो चलिए दोस्तों, अब हम इसको जो है सर्व कर लेते हैं।